Hello friends, welcome you to your own study channel Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं मई मंथ के करंट अफेयर के क्वेश्चंस। सो बने रहिए हमारे साथ अपना स्टडी चैनल Ab Padhega India में। ये हमारी एक छोटी सी कोशिश है आप सभी की प्रिपरेशन में। अगर आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नहीं भूले ताकि हमारे सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण के लिए श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट में दान की जाने वाली राशि को किसने आयकर मुक्त करने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, केंद्र सरकार ने। केंद्र सरकार ने हाल ही में गजट नोटिफिकेशन जारी करते हुए घोषणा की है कि अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण के लिए श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट में दान की जाने वाली राशि को आयकर मुक्त कर दिया जाएगा। ट्रस्ट में दान करने पर आयकर अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ की धारा एटी जी के तहत छूट मिलेगी। अब आते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। दूसरा क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने हाल ही में आयुष विभाग द्वारा तैयार किए गए किस ऐप को लॉन्च किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, आयुष कवच। उत्तर प्रदेश सरकार ने हाल ही में आयुष विभाग के द्वारा तैयार किए गए आयुष कवच ऐप को लॉन्च किया है, जो कि भारत के आयुर्वेद में मौजूद जड़ी बूटियों और चिकित्सा पद्धति पर आधारित है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, हाल ही में किस देश ने अपनी अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने और मुद्रास्फीति से निपटने के लिए नई मुद्रा की शुरुआत की है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, ईरान। ईरान ने अपनी करेंसी का नाम बदलकर रियाल की बजाय तोमान कर दिया है, जिसके जिसके लिए ईरान के सांसद ने बिल पास कर दिया है। इस फैसले के बाद दस हजार रियाल को अब एक तोमान गिना जाएगा। अब बात कर ले सिंगापुर की करेंसी की, तो सिंगापुर की करेंसी सिंगापुर डॉलर है, जापान की करेंसी एन है और इराक की करेंसी इराकी दिनार है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सी सी एस I R ने किस देश में इंसानी मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज को विकसित करने वाले प्रोजेक्ट की मंजूरी दे दी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर वन, भारत। अब सी एस आर का फुल फॉर्म क्या है? सी एस आर मतलब होता है council of scientific and industrial research. C S R ने new millennium Indian technology leadership initiative fellowship के तहत हाल ही में इंसानी मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ को विकसित करने वाले प्रोजेक्ट की मंजूरी दे दी है। इस इंसानी मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ को भारत में बनाया गया है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
भारत के मौसम विभाग, सॉरी, भारत के मौसम विज्ञान केंद्र ने हाल ही में पाकिस्तान के कब्जे वाले किस कश्मीर के क्षेत्रों को भी अपने मौसम पूर्वानुमान में शामिल किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, गिलगित बल्तिस्तान और मुजफ्फराबाद दोनों। ये दोनों पाक अधिकृत कश्मीर में आता है। ये पाक अधिकृत कश्मीर के उत्तर पश्चिमी उपखंड में है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी राष्ट्रीय में राष्ट्रीय शिक्षा मिशन योजना के तहत ई गवर्नेंस प्लेटफॉर्म समर्थ का विकास किस मंत्रालय द्वारा किया गया? तो इसका सही आंसर है मानव संसाधन विकास मंत्रालय, ऑप्शन नंबर ए। इस enterprise resources planning platform Samarth को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान एनआईटी कुरुक्षेत्र में कार्यान्वित किया गया है। इसके अहम मकसद सभी विश्वविद्यालयों एवं उच्च शैक्षणिक संस्थानों में छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विकसित जेड स्कैन विधि से मानव में होने वाले निम्न में से किस रोग को मॉनिटरिंग की जाएगी? इसका सही आंसर है option number B, Parkinson. Parkinson रोग एक समान न्यूरो डीजनरेटिव बीमारी है जिसका कोई भी इलाज नहीं है। हाल ही में आईआईटी धनबाद और CSIR Indian Institutes of Chemical Biology Kolkata के वैज्ञानिकों ने मिलकर इस मुद्दे का हल खोजा है और जेड स्कैन की विधि विकसित की है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार के खाद्य सुरक्षा आयुक्त ने 11 ब्रांड के पान मसालों को एक साल के लिए बैन कर दिया? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, झारखंड ने। झारखंड सरकार ने खाद्य संरक्षा आयुक्त जन स्वास्थ्य ने जांच में मैग्नीशियम कार्बोनेट पाए जाने पर 11 ब्रांड के पान मसाले को एक साल के लिए बैन कर दिया है। यह मैग्नीशियम कार्बोनेट पान मसाले के टेस्ट को तीखा करने के लिए यूज किया जाता है। अब बात कर ले झारखंड की, तो झारखंड 2000 में केंद्र सरकार ने 15 नवंबर को भारत के दक्षिणी हिस्से को विभाजित कर झारखंड प्रदेश का सृजन किया था। झारखंड भारत का 28वां राज्य बना है। वर्तमान में इसके मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हैं और राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई ने हाल ही में कितनी नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी का लाइसेंस रद्द किया है? इसका सही आंसर है option number three, fourteen non banking finance company. RBI ने हाल ही में आरबीआई एक्ट 1934 के धारा 40 के सेक्शन ए के तहत के नियमों के मुताबिक काम नहीं करने पर 14 नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी का लाइसेंस रद्द कर दिया है, जबकि नौ नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी ने खुद अपना लाइसेंस सरेंडर कर दिया है। अब बात कर ले हम आरबीआई की, तो आरबीआई की स्थापना 1935 में आरबीआई एक्ट 1934 के अनुसार हुआ, परंतु स्वतंत्र भारत में एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास में इसका राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। इसके बाद से इस पर भारत सरकार का पूर्ण स्वामित्व है, जबकि इसके पूर्व में इस पर ब्रिटिश राज के दौरान यह निजी स्वामित्व वाला एक बैंक था। इसका मुख्यालय मुंबई है। वर्तमान में इसके गवर्नर शक्तिकांत दास हैं, जो कि पच्चीसवें गवर्नर हैं, और साथ ही चार उप गवर्नर भी होते हैं आरबीआई में। पूरे भारत में कम से कम आ, कुल सॉरी पूरे भारत में कुल उनतीस क्षेत्रीय कार्यालय है। आरबीआई का कामकाज केंद्रीय निदेशक बोर्ड द्वारा शासित होता है, जिसकी नियुक्ति भारत सरकार द्वारा की जाती है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बंगाल की खाड़ी में उत्पन्न हो रहे किस चक्रवात को देखते हुए तैयारियों का जायजा लेने के लिए बैठक की? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, अम्फन। आप सभी इसकी तबाही के बारे में अच्छे से वाकिफ होंगे हैं। ये एक अम्फन एक बे ऑफ बंगाल का एक सुपर साइक्लोन है। यह उष्णकटिबंधीय चक्रवात यानी कि ट्रॉपिकल साइक्लोन है। ट्रॉपिक वैसे साइक्लोन जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा एंड ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन यानी मकर रेखा के बीच बनते हैं, उसको ट्रॉपिकल साइक्लोन कहते हैं। ये सुपर साइक्लोन अम्फान भारी बारिश और तेज हवाओं के साथ पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के तटीय क्षेत्रों से टकराया है। तटीय क्षेत्रों में इसमें 150 से 160 किलोमीटर प्रति आवर की रफ्तार से हवाएं चली हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पाकिस्तान की महिला सिख सॉरी पाकिस्तान की पहली सिख महिला पत्रकार मनमीत कौर को किस अवार्ड के लिए नामित किया गया है? इसका सही आंसर है option number first, British award. Pakistan की पहली सिख महिला पत्रकार मनमीत कौर को हाल ही में ब्रिटिश अवार्ड के लिए नामित किया गया है। सिख समूह एक वैश्विक संगठन है जो दुनिया के विभिन्न हिस्सों में समुदाय से संबंधित लोगों को सम्मानित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने राजीव गांधी किसान न्याय योजना की शुरुआत की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ सरकार ने हाल ही में राज्य में फसल उत्पादन को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से राजीव गांधी किसान न्याय योजना की शुरुआत की है। इस योजना का शुभारंभ हमारे पूर्व प्रधानमंत्री श्री राजीव गांधी की पुण्यतिथि से किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत में पाँच वर्ष से कम आयु के कितने प्रतिशत बच्चों की मौत बाल और मातृ कुपोषण से हुई है? इसका सही आंसर है option number three, sixty eight percent. India state level के लेटेस्ट रिपोर्ट के मुताबिक भारत में वर्ष 2000 के बाद पाँच सौ सॉरी पाँच वर्ष के कम आयु के अड़सठ परसेंट बच्चों की मौत बाल और मातृ कुपोषण से हुई है, जबकि 83 परसेंट नवजात की मौत जन्म के समय कम वजन के कारण हुई है।
अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्न में से किस देश में हाल ही में सोशल डिस्टेंसिंग सुनिश्चित करने के लिए आई फील यू ब्रेसलेट विकसित किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इटली ने। इटली देश ने हाल ही में सोशल डिस्टेंसिंग सुनिश्चित करने के लिए आई फील यू ब्रेसलेट विकसित किया है। यह ब्रेसलेट केवल एक रेडियो सिग्नल का इस्तेमाल करता है, जिससे दूसरे ब्रेसलेट को नज़दीक आने पे पता चल जाता है। अगर बात करें इटली की राजधानी की, तो इसकी राजधानी रोम में है, इसकी करेंसी यूरो है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि केंद्रीय रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने घरेलू रक्षा और एरोस्पेस के लिए कितने करोड़ की योजना की मंजूरी दे दी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, फोर हंड्रेड करोड़ की। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने घरेलू रक्षा और एरोस्पेस के लिए 400 करोड़ की योजना की मंजूरी दे दी है। इस योजना के तहत घरेलू रक्षा उद्योग द्वारा देश में विकसित और निर्मित सैन्य हार्डवेयर के परीक्षण के लिए केंद्र तैयार किए जाएंगे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस राज्य में डिजिटल माध्यम से भारतीय तट रक्षक बल सचेत और दो अवरोधक का जलावतरण किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, गोवा। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने गोवा में डिजिटल माध्यम से भारतीय तटरक्षक बल के सचेत और दो अवरोधक का जलावतरण किया है। ये दो अवरोधक इंटरसेप्टर पोत आईबी, आईबीसी 450 और आईबीसी 451 है। इस कदम में समुद्री क्षेत्र में बढ़ती चुनौतियों से भारत की सुरक्षा को मजबूती मिलेगी। अगर बात करें गुजरात की, इसका भी एक करंट अफेयर है अभी। गुजरात सरकार ने हाल ही में आत्मनिर्भर गुजरात सहाय योजना की शुरुआत की है, जिसके तहत निम्न माध्यम, निम्न मध्यम आय वर्ग के लोग 2% वार्षिक ब्याज पर बैंकों से 1 लाख रुपए की गारंटी मुक्त ऋण ले सकेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें से किस राज्य के तेलिया उमाल और झारखंड की सोहराई खोबट पेंटिंग को जीआई टैग दिया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, तेलंगाना। तेलंगाना राज्य ने तेलिया रुमाल और झारखंड के सोहराई पेंटिंग को जीआई टैग दिया गया है। तेलिया रुमाल को सूती कपड़े में जटिल प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है, जो कि तीन रंग लाल, काले एवं सफेद से मिलकर बना होता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि डॉक्टर हर्षवर्धन ने कोरोना वायरस मरीजों के जांच के लिए प्रशिक्षण मशीन देने को, सॉरी, देश को समर्पित की है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, कोबास 6800।
केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने National Centre for Disease Control NCDC के दौरे के दौरान कोबास सिक्स एट डबल ज़ीरो नामक मशीन को राष्ट्र को समर्पित किया है। यह एक रोबोटिक्स इनबिल्ट अत्याधुनिक मशीन है। यह मशीन स्वास्थ्यकर्ताओं में इन्फेक्शन के खतरे के साथ साथ संदूषण यानी कंटामिनेशन के अवसरों को भी कम करती है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारतवर्ष को 2028 के ओलंपिक में मेडल टैली में टॉप टेन में लाने के उद्देश्य से किसने वन स्टेट वन गेम्स की योजना तैयार की है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, रेल मंत्रालय ने। इस योजना में चौदह खेल चुने गए हैं। वन स्टेट वन गेम्स के हरियाणा सहित पाँच राज्य ओलंपिक के लिए बॉक्सर तैयार करेंगे। ओलंपिक 2020 जापान के टोक्यो शहर में प्रस्तावित था, परंतु कोरोना वायरस महामारी की वजह से इसे स्थगित कर दिया गया है। ओलंपिक के 123 साल के इतिहास में भारत के नाम केवल 28 मेडल है और इनमें भी केवल एक व्यक्तिगत गोल्ड मेडल है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तेरह मई 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संपन्न हुई शंघाई सहयोग संगठन बैठक में किस देश के विदेश मंत्री ने अध्यक्षता की? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, रूस। इसमें भारत के विदेश मंत्री श्री एस जयशंकर ने भी भाग लिया था। शंघाई सहयोग संगठन का गठन 2013 में किया गया था और 2017 में भारत और पाकिस्तान को भी शामिल किया गया था। इसके सदस्य देशों की संख्या देखी जाए तो टोटल आठ है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारत के किस राज्य के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने होप पोर्टल की शुरुआत की है? तो इसका सही आंसर है option number three, Uttarakhand. HOPE stand for helping out people everywhere. Covid nineteen संकट के बीच कुशल और अकुशल युवाओं का डाटाबेस बनाने और उसके आधार पर रोजगार और स्वरोजगार के लिए अवसर उपलब्ध कराने के मकसद से ये ऐप होप लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिक्स बैंक ने कोरोना से लड़ने के लिए भारत को कितने अरब डॉलर का कर्ज दिया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, एक अरब डॉलर। इस राशि का इस्तेमाल कोरोना से होने वाले मानवीय, सामाजिक और आर्थिक नुकसान को कम करने के लिए किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने बिजली वितरण कंपनियों के लिए कितने हजार करोड़ रुपए की राहत के पैकेज की घोषणा की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, नब्बे हजार करोड़।
यह राशि पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन और ग्रामीण विद्युतीकरण निगम को दी जाएगी। देश की अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 20 लाख करोड़ रुपए के राहत पैकेज आत्मनिर्भर भारत की घोषणा की है। इसके तहत वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने पाँच किस्तों में किसानों, पशुपालकों, एमएसएमई सेक्टर, प्रवासी मजदूरों, स्ट्रीट वेंडर और अन्य तबके के लिए तरह तरह की घोषणाएँ सॉरी तरह तरह की योजनाओं की घोषणाएँ की है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हाल ही में किसने घोषणा की कि केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों की कैंटीन में एक जून से केवल स्वदेशी उत्पादों की बिक्री होगी? तो इसका सही आंसर है गृह मंत्रालय ने, ऑप्शन नंबर फोर। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि है वर्ष 2021 में 17 फरवरी से 7 मार्च के बीच किस देश में महिला अंडर 17 फीफा फुटबॉल विश्व कप का आयोजन किया जाएगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, भारत में। यह विश्व कप इसी वर्ष 2020 में भारत में ही होना प्रस्तावित था, परंतु कोरोना वायरस महामारी की वजह से इसे स्थगित कर दिया गया। यह टूर्नामेंट इस साल यानी कि 2020 में साल सॉरी 2 नवंबर से 21 नवंबर के बीच खेला जाना था, जो कि अब नेक्स्ट ईयर 2021 में 17 फरवरी से 7 मार्च के बीच खेला जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कितने करोड़ रुपए की सरकारी खरीद में ग्लोबल टेंडर नहीं मंगाए जाने का ऐलान किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, 200 करोड़। वित्त मंत्री ने 200 करोड़ रुपए तक की सरकारी खरीद में ग्लोबल टेंडर नहीं मंगाए जाने का ऐलान किया है। साथ ही 10 करोड़ तक का निवेश और 50 करोड़ के टर्नओवर वाले इंटरप्राइजेज को स्मॉल यूनिट माना जाएगा। साथ ही मार्च 2020 के सभी तरह के टीडीएस और टीसीएस रेट में 25% की कटौती करने की घोषणा की है। साथ ही वित्त मंत्री ने किसानों के लिए नाबार्ड के जरिए 30,000 करोड़ के additional emergency working capital fund की घोषणा की है। इन्होंने वन नेशन वन कार्ड के तहत नेशनल पोर्टेबिलिटी कार्ड की घोषणा की है। इससे प्रवासी देश में किसी भी राशन की दुकान पर इस्तेमाल कर सकेंगे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारत सरकार कोविड 19 के कारण प्रभावित हो रहे शैक्षिक वर्ष को सुचारू रूप से चलाने के लिए किस कार्यक्रम को शुरू करने की घोषणा की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, प्रधानमंत्री ई विद्या। इसके तहत 12 नए डीटीएच चैनल स्टार्ट किए जाएंगे, जिसके थ्रू पढ़ाई की सुविधा दी जाएगी।
अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो इसका सही आंसर है option number D, doctor Harshvardhan. Doctor Harshvardhan Bharat के केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री हैं। डॉक्टर हर्षवर्धन 22 मई को जापान के डॉक्टर हिरोकी नकाटानी का उत्तराधिकारी का पदभार संभालेंगे। अब अगर बात करें डब्ल्यू एच ओ के ऑफिशियल बोर्ड में कितने मेंबर हैं तो टोटल वर्तमान में चौंतीस सदस्य हैं। डब्ल्यू एच ओ का गठन 1948 में हुआ था। इसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के जेवर में नोएडा अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट को बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस देश की कंपनी को केंद्रीय गृह मंत्रालय ने स्वीकृति दे दी है? इसका सही आंसर है option number A, Switzerland. Company का नाम है ज्यूरिख एयरपोर्ट एजी। यह एयरपोर्ट 5000 हेक्टेयर में फैला है। यह एयरपोर्ट टोटल उनतीस हजार करोड़ रुपए लागत से बनाया जाएगा। यह राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का तीसरा हवाई अड्डा हो गया है, जिसमें पहला कौन है? इंदिरा गांधी हवाई अड्डा, दूसरा है गाजियाबाद में हिंडन एयरपोर्ट और तीसरा ये बनने वाला है जेवर एयरपोर्ट जो कि नोएडा में है। थैंक यू. अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ इसे सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.